आज जो केस हम पेश कर रहे हैं ये दरअसल केस ही नहीं था ना कोई शिकायत दर्ज हुई थी ना जुर्म का कोई सुराग था सिर्फ एक खबर हाथ लगी थी एक ऐसी खबर जो हम तक काफी अजीब और गरीब रास्ते से आई थी एजीतू एक कॉट्र पिलाना भाई किवे चंदू एपी पटे तेरा यह पिलाना बिलकान जूस दो दिन से गला सुकराई भाई यह तो बात है इस बार खास खबर से खास केस निकलेगा देख लेना तू और तुझे खबर्यों का वो मिलेगा वो वो क्या हाँ भारत रत्तर मिलेगा तरे को मेरे को बस एक एक हफ्ते की प्ला देना अब उसी मैंसे एक कौटर प्ला देना भाई गला सुकराई जितू अज तारीख क्या है भाई पंदरा जून दो हजार सत्रा गुरुआर आगे बोल दो हजार पंदरा में दिवाली कौन से तारीख को पड़ी थी याद है अब जो तुझे पड़ेगी न सारी जिंदिगी याद रखें हार तरफ पठा के चल आये थे 2015 डिवाली कर ता और क्या होगा दो हजार पंदरा की डिवाली में और डो हग्नापुर्म टेसन मालम तरह को अब आगे बोल बेवडे अग्नापुरम टेसन से थोड़ा आगे है नहीं, पीछे, नहीं श्याद आगे है, यादा है, यादा है, यादा है, यादा है, तेशन से थोड़ा आगे, भातक से पहले, मैं फुरा खंबा डाउन था, बोरी बिच्छाई और लेड गया झालए आगे है만 ठनागन है, यादा है झालए आगे यादा थादान से जरत पर लेड़ क натागी इंफ याद, भोरी नहीं है, जो क्लिचस, बजय है यादागै झाल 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 कौन था आदमी जिसको पट्री पर लिटा है। मुझे नहीं पता। और वो चार लोग कौन थे। मुझे क्या पता। तो साली तुझे पता किया अभई चंदुरुप दूसरे दिन मैं टेशन पर भीक मंग रहा था। तुम्हाने उस आदमी को जो पत्री प लिठा के गए थे ना। उसको फिर देखा सुभा। वे साली चंदुरुप मरा हुआ था वो। तुम्हाने थे आदमी आदमी पता हुआ है। यह आम्मा आम्मा वो के को खाना करता है। अम्मा दो दिन से कुछ निखा आम्मा कई दिनों तक उस लास की फोटो प्लेट फारम के बोरट पे चिपकी रहे। पर निकाल देगे। तो यह है कपर। सुट। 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 तेरे बाप लोग पुलिस वाले पता करेंगे ना। तु तु उन्हें बस ख़बर दे। तगड़ा इनाम मिलेगा। ख़बरें 36 गंटे बाद भी एकस्वायरी हो जाती है। और तु मैं 36 महीने पहले के ख़बर सोना रहे। वो भी एक ब्रेकिंग न्यूस के तरह। अबैजी तु क्या समझके रगा तूने हमें। न्यूस चैनल। सर पहले मुझे भी यही लगा था कि यह चंदुर भीगारी ना। सर आप के लिए मुझे कोई गोली दे रहे। लेकिन सर वो टून होने के बाद भीना उसी बाद पर अडा रहा ह। तब मेरे दिमाग की घंटी बजी की हो सकता है जो मडर हुआ हो वो सच में हुआ और उसे वो क्या मोलते है कि उसे एक्सिडेंट का कलर दिया रहा ह। मतब परफेक्ट मडर। अरुनापुरम रेलबे स्टेशन के पास। जी हाँ, मैंने पता लगा है यह चंदरु भिखारी जो स्ट्रैक की बात कर रहा है वो अरुनापुरम और हमगुडी इनके बीच में पढ़ता है। 2015 में दिवाली की टाइम, अरुनापुरम जी अरुनापुरम से वरिफाई कर लो जे सर। सर हो सकता है बॉडी अभी तर्क्लेम भी हो गई हो। उस भिखारी का कहना है कि उसने ट्रैक पर लटाते हुए चाह लोगों को देखा। इतनी वार्णिक और इतने फाइन के बागजूत कितनी लोग डेली इस पर्ट्री को क्रॉस करते हैं। और इस ट्रैक में एक्सिदेंट रेट्स हाई हैं। लगों हरफते हैं यहां पर कोई न कोई एक्सिदेंट केस होता ही है। मैं फिर भी दिवाली 2015 के आजपास रेलवे एक्सिदेंट की केसी की फाइल को लाइन अप करने की कोशिच करता हूँ। जरहसल मैं अजवत हैं पर था नहीं। इस पोस्टिंग में मुझे सिफ आट महीने हुए। फाइल रूम मुझे चेक करना पड़ेगा। हम सिर्फ इसलिए चेक कर वा रहे हैं। क्योंकि खबरी नहीं में टिप दी है कि मर्डर हुआ हो सकता है। अब ये भी हो सकता है कि ऐसा कुछ भी नहीं हो। केंद्रू ने कहा था कि मरने वाला आदमी था राइट। ये सर। तो फिलहाल औरत को रूल आट करते हैं। इश्वर के लगता है। ये। सर। लगता है इस आदमी को जान बूज कर इस तरह से ट्रेक पर रेटाए गया। ताकि इसके चेहरे को पूरी तरह से बिगाड़ दिया जाए। अडेंटिटी पूरी तरह से मिटा दी गई। ये तीनों तस्वीरें चंदरू को दिखाओ। ये जितु जितु देख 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 तू चाहे तुस खंबे के पैसे लेले। लेकिन मुझे पिटवा अग्वा मात भाई मार खानी के उमर नहीं है मरी। जिल की अवा तुका सकते है ना। यार उस रात में दारू पिया था लेकि सच बोल रहा था भाई। आज चाय पी के सच बुंदे आजा। ये ये था साव। मेरे को अच्छी तरह आद है। कपड़े भी यही थे साव। अच्छी तरह देवाली का टाइम था। पक्का तू टाइट होगा। ट्रेक पर अंधेरा भी होगा। फिर भी तू पहचान क्या। कहीं ऐसा थो नहीं दारू अरू के चक्कर में इस जीतु को गणी तरह था। नहीं साव। बाकली कसम। चार लोग थे साव। और आकर इस आदमी को पट्री पिलिटा गए। मैंने आखों से देखा था। सर, अरुनापुर्ण जी आरपी ने एक नॉवेम्मेर दोजार पंदरा से 15 नॉवेम्मेर दोजार पंदरा तकी सभी मिसिंग कंप्लेंट छानी। लेकिन कोई मिसिंग कंप्लेंट नहीं मिली होना है। ते रेल्वे ने खुद ही इस लाश का क्रिया करम कर दिया। और बाद में कोई खोच्टा पूच्टा भी नहीं है। ची नहीं सर। हमारे पैस एक पेकड़ बिखारी आई बेटनेस है। और किस्सा भी देट साल कुराना। हिश्वर, क्या ये केस हमें हाथ में लेना चाहिए। नॉवंबर 2015 से जनवरी 2016 तक सिर्फ अरुनापूर हमी नहीं बलकि करनाटक के हर पूलिस टेशन में ये फोटोग्राफ और डीटेल भेजे गया है। कहीं पे भी किसी कंप्लेंट के साथ में ये मैश नहीं हुए। जनवरी में केस क्लोज कर दिया गया। तो अब कहां से स्टार्ट करोगा मैश। तुम्हारे पास सिर्फ एक शराभी का बयान है। कोई मिसिंग कंप्लेंट भी नहीं। तो शर्षाद मिसिंग कंप्लेंट फाइल की नहीं गए। या हो सकता है किसी अऔर दिस्टिक में की गए। या किसी अऔर स्टेर्ट में पर सर मेरा इंट्यूशन कहता है। कि ये मर्डर हो सकता है। ले लो केस। मैं तो कहता हूँ कि भीड जा। कोई प्रेशर नहीं। लेकिन एक मौका है। ये परूब करने का कि कभी कोई परफेक्ट क्राइम होई नहीं सकता। सर्ड डेट बोड़ी के फोटोग्राफ को फिरसर सर्कुलेट करने का कोई सैंस बनता नहीं है। सब भी पुलिस थाने में जा चुकी है। सब के फाइल बहूंगी। ये केस तक्रीबन डेट सार पर आने केस है सर। और सर अगर हम ये मान के चलते हैं कि विक्टिम अरुनापुरम या फिर उसके आसपास के रिया का है। तो फिर विक्टिम के परियावालों ने में सिंग कंप्लीन दर्ज नहीं कराई हुई। विक्टिम के कपड़ों से ये लोर मिडल क्लास ये वर्किंग क्लास का लगते है। और कहीं न कहीं तो इसका घर होगा। जहां ये पिछले गेट साल से लाटा ही नहीं है। ये अरुनापुरम और ये हमगोडी और ये है इन दोनों इलाकों के बीच में से गुजरता हुआ वो रुलिवे ट्रैक जहां पर आदमी को लटाया गया। विक्टिम या तो हमगोडी का हो सकता है ये अरुनापुरम का और उन चारों कातिलों में से कोई एक या तो इस इरिये का हो सकता है या इस इरिये का या ये भी हो सकता है कि ये सब के सब या तो हमगोडी से कनेक्टेड हो या अरुनापुरम से हो सरी अरोनापुरम, हिमगुडी, मागी हली, तासीगरी, सेरोनाद, यहां कहीं से भी हो सकता है क्योंकि यह सबी अरिया एक दूसर से काभी नज़िक असर पिक्टिम करीब डेट साल से घर नहीं लोटा है उमर 26 से नतिस साल अब हमें एक अन्जान आदमी के पहचान ढूंड निकान लें तकरीबन दस लाख लोगों के बीच में से पिक्टिम के चहरा में नहीं पाता पिक्टिम मारा गया और जो भी हो ढूंडना तो है दस नूमबर 2015 की चुगए उसका सर कुछला होवा मिला था अरुनापुरम से हमगोडी के बीच रेलवे टेक पर उमर 26 से नतिस साल के बीच होगी और गरीब घर से था अब तुम लोग ये पता करों कि पिछले देड़ साल के अंदर घर वापस कौनने दो उस मारे गए आदमी की अडेंट्टी की तलास चारी जो अपने घर नहीं लोटा था पर साथ साथ हम दूसरे केसेस में भी बीजी थी और तब ही एक देन वो खबर आई जिसकी उम्मीद काफी कमते तू हिमांगी से पूछ ले वो यहां से तीसरी गली में रहती है अच्छा इस हिमांगी घर में कोई ऐसा है जो कि पिछले डेड़ साल से घर वापस नहीं लोटा है हाँ विजे विजे कोटियान उसका पती जहां तक मुझे याद है पिछले के पिछले दिवाली से वो दिखाई नहीं और हिमांगी घरों में काम करती है इस वक शायद वो घर पे होगी कौन आप हिमांगी कोटियान हां मैं ही हूँ आपकी पती विजे कोटियान दोजार पंदा की दीपावली के टाइम से घर नहीं लोटे हां हां किदर है वो आप कौन विजे ने भेजा है जी नहीं मैं पुलिस के तरफ से हूँ पुलिस विजे जेल में है क्या जी नहीं मेरे पास एक फोटो है पर उसका चेहरा नहीं है चेहरा चेहरा नहीं है मतलब कि अच्छ पास पता चला क्या नहीं है मांगी बिटा परवती और में अच्छ को धूंड के थक क्या विजे नहीं कुछ बताया था है मंगी कहीं बार जाने वाला था नहीं अम्मा तीन दिन परे रोज की तरह पीकर आया था उसकी बद बोला कुछ जरूरी काम है तो मैं भी मांसी को सुला कर सो गई मैं उसकी कंश्टेक्शन साड़ पर गया था सबसे मिला हुआ कि सुपर बाइजार कामगार सब यहीं बोल रहे थे नहोतारिक के बाद इधर आया ही नहीं साब पूरे एक हपते के बाद तक्दीर चमकी है वो फोटो वालाद भी मिल गया है क्या मिल गया सर वीजय कोटिया नाम था उसका यही मागी अली का रहने वाला था उसकी पतनी हिमांगी अपनी बेटी मांसी को छोड़ने अपने सास्तोसूर के घर गई है मैं उसे अपने साथ में लेकर आ रहा हूं सर कुछ और अजीब गरीब सी चीज़े पता चरी है मैं अब आगर महीं पर बताता हूं आप अप हाँ हाँ साप मुझे अच्छी तरह से आद है विजय ने उस रात को यही कपड़े पहने थे नौ नवंबर को विजय कहां जा रहे हो पी कर आयों और कितना पी ओगे और जा कहां रहे हो मैं किसे का खून करने जा रहा हूं ठीक है और तूने जादा टेंटे की नहीं मांगी तेर को भी काट दोगा मैं समझी कहां जा रहे हो विजय पीकर मारता था पिना पिे भी मारता था बहुत गुस्सा वाला था साहब उस रात को भी घुस्से में निकला था घर से ये जो विजय ने घर से जाते वरक्त किसे को जान से मानने की बात कही थी यह यूही नशे में कही थी या सच में उसकी किसी से को जश्वनी थी पता नहीं कभी-कभी तो मुझे भी मारने की धमकी देता था हमारे एक सोर्स ने चार लोगों को देखा था तुम्हारे पती वेजा को पट्री पर लिटाते हुए क्या तुम बदा सकती हो कि वो लोग कौन हो सकते हैं मुझे नहीं मालूम हिमागी तुम क्या रही थी कि तुमने तुमने तुम्हारे सास और ससूर सब ने वेजा को काफी ढूंडा तो फिर पुलिस कंप्लेंड क्यों नहीं कराई आदत थे उसकी छगड़ा करके जाएगा फिर दो-चार दिन तक वापस नहीं आएगा माबाप की घर पे ही रुक जाएगा और उसके बाद चुप-चाब कुछ दिन में घर लोटाएगा हमें लगा इस बार भी पर इस बार देट साल गजर गया चीटू, तू कुछ बताने वाला था ना? जी साब, इनके घर से पहले भी एक आदमी गायब हुगा था और कौन गायब हुगा था है मांगी? मैं उनसे कभी मिली नहीं उनसे? किन से? मेरा जेट, विजे का बड़ा भाई, निलेश अनना इनिलेश को टिन कभ से गायब है? मेरी शादी के पहले सिसाब कभ हुई थी तुम्हारी शादी? 2011 में, लेकिन निलेश अनना तो 2010 से गायब थे विजे नहीं बताय था उनके बारे में सब इस विजे के माब आप सरूर कुछ बता सकते हैं निरीस के बारे में इमांगी, विजे के पास मोबैल तो रहा होगा ना? नमबर याद है तो मैं उसका नमबर तो याद है पर नमबर सेवा में नहीं है ऐसा बोलता है कोई बात नहीं इस पर लिख दो यह विजय कहां काम करता था है मांगी मजदूर था वो बिल्डिंग बनती है ना वहीं काम करता था जिस बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन साइट पर काम करता था विजय वहाँ उसके कोई दोस्तों होंगे विजिय के दो दोस्तों को मैं अच्छी तरह से जानती हूँ एक ओमकार प्रसाद और रतन राओ वो भी विजिय के साथ मज़दूरी करते थे नंबर यह ओमकार प्रसाद और रतन राओ यह दोनों कहा मिलेगा ओमकार तो हमारे महले में ही रहता है साब जब विजेक होया था, तो उसने ही हमारी मदद की थी. भरी हरन कोटियान? जी, मैं आपकी वो हिमांगी? उसने आपको आपके बेटे विजे के बारे में बताया? जी, बताया. आपकी बहु हिमांगी ने हमें आपके बड़े बेटे निलेश के बारे में भी बताया. पहले निलेश चला गया, फिर विजे. अब विजय के बारे में ऐसी ख़बर आई है कि कुछ ऐसा हुआ है लता दीदी ये ओमकार किदर है पता नहीं मंगी सुबह सही ताला लगा है मैं साइट पर भी होकर आई पर वहां बोले काम पर नहीं आया है गाउवाओ गया होगा सुब्रेन से बात करके देखो ये सुब्रेन कौन है हम सब क मकान मालिक ये निलेश 2010 से गाइब है हां निलेश एक दिन काम से लोटा ही नहीं कहां काम करता था निलेश जी वो हाइवे पर हटे लेना निनाक से जब वो बंढ रहा था तो वहां इटे पार्वती जी आखिर माजरा क्या है ऐसा भी क्या डर्ना पुलिस से अच्छा 2010 में जब निलेश गाइब हुआ टेट महीना कुछ याद है आप लोगों को जी साथ साल हो गए तो कुछ अच्छे से याद नहीं हुआ सबसे पहले में यहीं आई थी ओमकार से पूछने ओमकार क्या हुआ है मांगी विजे रात बर घर नहीं आया रहदार वारू पीकर कहीं पड़ गया होगा एक कामकर तू रतन से पूछ ले मिला मुझे रतन रास्ते में उसे भी कुछ पता नहीं है अरे रतन विजे को देखा क्या कहीं पे तुमने नहीं तो क्यों क्या हुआ बात क्या है मांगी रात बर घर नहीं आया विजे लगा तुमने कहीं देखा होगा नहीं मुझे सुबराय जी आप जानते है रहतन को हाँ हाँ अच्छी तरह रहतन भी यही रहता था उमकार के साथ रहता था मतलब अब का रहता है वह अब पता नहीं साब 2015 के आखिर तक दोनों यही रहते थे एक्रिमेंट दिखाए एक्रिमेंट पर रहतन पर नाम फोटो एडरस नहीं है अमकार मुझसे बोला कि वह उसका बहुत अच्छा दोस्त है इसके लिए मैंने उसको रहने को दिया और वह आदा किराय भी देता था इसके लिए मैंने फिर कागज पत्री वागरा कुछ बनाया नहीं तो पर लफड़ा क्या है तुम्हारा पती गाइब है पूरे डेर साल और तुमने शेकाइब भी नहीं कि और डेर साल से मैं इंतिजार कर रही हूं साब उसका कि आज आएगा कल आएगा मेरी बेटी को इसका बाप मिल जाएगा जबकि जानवर की तरह पेश आता था विजय मुझ से और अब लफड़ा पूछ रहे हैं लफड़ा तो हो गया अब यह केस औगरीब तरीके से शुरू होता और अब और भी घृजीफ होता जा रहा हॉत mêmesटी आख सो गरी अव्याज्द करे असार बड़ा भाई निलेश कोटियान, यह 2010 से गाएऑ है शाख साल हू चुके पर इसकी भी missing complaint दरज नहीं की गई है और यह ओमकर प्रसाथ विजय कोटियान का दोस्त यह सुबह सी गायब हो गया सर इसका मोबाइल भी switch off है और इस ओमकर के साथ रहने वाले विजय का दूसरा दोस्त रतन राओ, वो पिछले एक साल से गायब है उसका थो कोई फोडो भी ने हमारे पास सर सर इस विजय की पतनी हिमांगी इस पे डाउट जा रहा है strong doubt I mean एक पती की मार से परिशान औरत जिसका पती अचानक गायब हो जाता है एक तरस उस चुटका रहा ही मिल गया पर सर जैसी हिमांगी को पता चला कि हम पता कर रहे हैं विजय के बारे में सर चौक गई सर मुझे ऐसा लगता है कि हिमांगी नहीं ओमकार को टिप ओफ किया होगा उसके ओमकार गायब हो गया सर आइधिंक विजय के केस में ये ओमकार और हिमांगी दोनों involved है हिमांगी पर तुम्हारा शक इस बुनियाद पर है क्योंकि डेट साल तक ना तो उसने अपने पती विजय को ढूंडा और ना ही उसे ढूंडने में पुलिस की कुई मदद ली विजय को टिन के missing होने में हम उसकी पतनी हिमांगी पर शक कर सकते हैं लेकर फिर निलेश के गायब होने में सर ये विजय हिमांगी की शादी 2011 में वो थी पर ये निलेश तो 2010 से ही गायब है सर चंद्रू बिकारी का कहना है कि वो चार लोग थे जिन्होंने विजय को ट्रेक पर लिटा है था सर अभी तक हमें विजय के सिर्फ दो दोस्तों के बारे में पता चला है एक तो यह ओमकार प्रसाथ और दूसरा है रतन राव जिसका अभी तक हमेरे पास फोटो नहीं है और सर इन चार लोगों में एक इस ओमकार के होने के पूरे चांस है जैसी से पता चला कि हमें पता चल चुका है तुरंट फरार हो गया इस विजय कोटिन के फूर्ड निकार्ट्स निकला हो हो सकता है उसमें रतन राव का नमब नदर आज़ा और सर में विजय कोटियान के बड़े भाई निलेश कोटियान के केस को खंगालती है हाईवे के पैस मिनाक्षी होटल के कंस्ट्रक्शन पर ये काम कर रहा था जो बिल्डिंग तो कपकी पूरी हो चुकिया सर सर आइधिंक 2010 के कॉंट्राक्टर लिस्ट में इस निलेश का नाम जरूर होना चाहिए और मुझे लगता है कि हमें 2010 के कितनी भी रेलवे ट्रैक पर एक्सिडेंट केसिस हैं सब खंगालने जाहिए हो सकता है 2015 में जो विजे के साथ हुआ वही 2010 में निलेश के साथ भी हो इस अजीबों गरीब केस में कुछ भी मुम्किन एक केस बड़ा बनता जा रहा है हो सकता है बिखारी चंदरू की छोटी सी टीब किसी बड़े कान का पिटा रखोग दे जी मुकेश शर साल 2010 में जितने भी ट्रेन एक्सिडेंट केसिज आपके जूरिस्डिक्शन में मुझे सबी की फाइल चाहिए उसके थोड़ा वक्त देना पड़े गंजली साथ साल पुराने रिकॉर्ड्स है ठीक है मुकेश सर जी तो इस ओमकार पर साथ को ढूंडने का यह पका को जानता है इसलिए हमें सूंगते किसी बिल में जाकर चुप गया और इस हिमांगी पर भी नदा रखवा हमें शरक है क इसकी भी इंवाल्मेंट हो सकती है सर आप चिंता बत कर एक केस मेरे लिए बहुत खास है उल्टा जो चल रहा है सब ऐसो पहली बार हो रहा होगा ना कि मेरी दी हुई खबर की पेट से केस जनम ले रहा है दो नमर मैसेज कर रहा हूं यह दोनों नमर स्विच्ट ओफ हैं पर दोनों के रिकॉर्ड्स चाहिए कंज्यूमर फॉर्म से लेकर सपोर्डिंग डॉकुमेंट्स तक पूरी फाइल हाँ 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 दो हजार पंदरा के ही रिकॉर्ड्स मांग रहा हूं होटल के उनर से ही मालूम होगा कि वोटल कौन सी कंस्क्राइब कर रहा है कंपनी ने बनाया था और वहां से आपको लेबर सप्लियर का कॉंटेक्ट मिलेगा वैसे साथ साल पहले की बात कर रहे हैं आप 2010 के जी पराग जी 2010 उस वक साइट पर काम कर रहे हैं निलेश कोटियान को ढूंड रहे हूं तो साथ साल पीछे तो जाना ही पड़ेगा आप एक बार अपने होटल के उनर से बात कीजिना प्लीज मुझे दो दिन का टाइम दीजे मैडब प्लीश आम तक कर देजिए वैसे हम निलेश कोटियान के छोटे भाई विजय कोटियान के केस में डेर साल लेट है और निलेश कोटियान के केस में तो साथ साल लेट है पादमागर करें dark तुम उमकार परसाद और रतनराओं को जानते हो हां थोनों को जानता हो हमारी तड़ा मजदूर है क्यों तो थोना परसाद गया और रतनराओं को कुछ स्बता नियुकि न कृतिक-सर यह एंक कर पर में पूछ여 अरे भाई वो तो दो दिनों से काम पर ही नहीं आया है मालूम है माजरा क्या है और तुम को नो मैं पुलिस का मजदूर अच्छा सुनो लगभग देड़ साल पहले यहां से एक मजदूर गायब होता विजय कोटियां जानते उसे दीपवली के टाइम पर विजय को ना जानता हूं मैं उसका बड़ा भाई निलेश वो भी कई साल पहले गायब हुआ था मालूम है मुझे निलेश भी पहले हमारे साथ ही काम करता था देख भाई जी तो अपने माई बाप पुलिस वाले को बोल दे अगर यह उंकर प्रसाथ कुछ करके भाग भाग गया होगा रहा तो मुझे जरूर मध्या प्रदेश गया होगा मध्या प्रदेश तो काफी बड़ा है देखो और कुछ मुझे पता निए जहां तक मुझे याद है पहले उसका मां से अपड़ाउन होता था ठीक है और यह रतन रतन राओ यह रतन तो काफे टाइम से दिखा नहीं है बहुत ट का मर्डर वर्डर हो गया है और एक बात यह विजय कोटियान की पत्नी हिमांगी है ना पुलिस को उसके शक है कि यह विजय की मर्डर में उसका हाथ हो सकते है ऐसा यह माजरा के है एक गवाया जिसमें 2015 को दीपावली की रात में चार आदमी को देखा था अपने विजय को को ट्रेन की पट्री पर लिटाते हुए उसमें विजय के दो दोस्तों को हमने पहचान लिया है एक उमगार परसाद और दूसरा रतन राव यह बांकी दो कौन है तुम लोग बता सकते हूं हम क्या बता है हमें तो वैसे यह सुनके डर लग रहा है कि अपने विचा का मर्डर और बाइस जी तु तु यह जो हिमांगी उससे दूरी रहना बड़ी चालाक औरत है वह चालाक से तीरक है मतलब करतिक देश जबसे विजय गायब हुआ है ना तब से महले से लेकर साइड तक सब लोग यही कह रहे है कि हिमांगी जो थी वह विजय से चुटका रहा चाहती थी और बस इसलिए उससे अपने पती को राशे जैसा कर दिया कि अ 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 कि यह कॉर्पाइल 2010 के एक्सिडेट के सी कि अ कि अ कि अ कि अ कि अ कि अ कि नौनोंबर 2015 की शाम को विजय कोटिन के फोन पर आखरी कॉल इस रहतन रहो कह और उसके बाद सी रहतन का फोन स्वेच अप हुआ था वैसे इन दोनों दोस्तों के बीच काफी बाचीत होती थी सर ओमकार के साथ भी विजय कोटिन के कातल के केस में अभी ओमकार और रतन दोनों हमारे प्राइमरी लिंक्स इसमें कोई शक नहीं ओमकार अंडरग्राउंड है सर हिमांगी रडार पर रहे अब बस इस रतन का पता चल जाए तो शायद इस केस में हम नेक्स लेवल पर पहुंच सकते हैं और विजय के बड़े भाई निलेश उसके केस में क्या प्रोग्रस है अरुनापुरम से 2010 के सारे रेडवे एक्सेडेंट केसेस की फाइल्स बहुत जल्दी आजेंगी सर अंजली मीनक्षी उटल के कंस्ट्रेक्शन सुपरवैजर को ट्रेक कर रही है जहां ये निलेश साथ साल पहले मजदूर ही करता था लगा रहे जीतू छोड़ना मत जो सवाल उमकार प्रसाथ से करना है वही सवाल हमें इस रतंग राव से भी करना है सर वैसे मैंने मद्ध प्रुदेश में अपने चार आत्मी को काम पर लगा दिया जो अलग लग जवाओं पर इस उमकार प्रसाथ को डून रहे है और गुंदूर साइड में एक टीम आउन कर दी है इस रतंग राव के लिए 2010 में कुल में लाकर कितने एक्सिडेंटल डेथ केसिस हैं कुछ 68 फाइल से मैडम सबके सब रेलवे की पट्री पर हुए एक्सिडेंट केसिस हैं इन में से जारा तो शराबिया और गर्दू ले थे जो नशे के हालत में ट्रेक पर गिर गए हैं कुछ सुसाइड केसिस भी है मेंड़ा हर साल हजारों की तादाद में लोग रेलवे ट्रेक्स पर मारे जाते हैं इन में से जारातर केसिस अननैचरल एक्सिडेंटल टेस्स की फाइल्स में क्लासिफाई होते हैं कई लाशें लावारिस बनकर पड़ी रहती हैं जिनका रेल्वे द्वारा क्रियकरम कर दिया जाता है, कभी कबा, जैसे कि इस केस में, मर्डर को एक्सिडेंट का रंग देकर, उस संगीन जूर्म को एक्सिडेंट फाइल्स में चुपा दिया जाता है, गुजरते वक्त के साथ साथ ये साफ होता गया के विजे कोटियन का केस क्लियर कट मर्डर केस था और 2010 की फाइलों में से भी हमें विजे कोटियन के केस से काफी मिलता जुलता केस मिलने वाला था और उसमें भी शायद मुर्डर को एक्सिडेंट का लिवास पहना दिया गया था और ये केस था विजे के बड़े भाई निलेश कोटियान का सर 2010 के 68 केसे में से ये केस ऐसा है जिसके डाउट जा रहा है ये सितंबर 2010 का है और सर इस केस में भी बॉड़ी जियों कीते हैं सिर्फ सर ट्रेन की नीचा आके को चल गया है बिल्कुल विजे कोटियान के केस की तरह है और सर ये 2010 वाला केस भी अरूनापुरम और हिमगोडी के बीच वाले ट्रेक पर हुआ था विजे की बॉड़ी भी इसी ट्रेक पर मिली थी अब शायद हम एक नहीं दो दो मर्डर क्रेसिस का सामना कर रहे है नेलेश कोटियान और विजे कोटियान इन दोनों भाईयों के पांस साल की गया वो सकता है दोनों का कातिल सेम हो अब सब मोडर सपरेंडी तो सेम है ही ये मोडर सपरेंडी ये इस तरह लोगों को मौत की घाट उताने का तरीका शायद उन चार हत्यारों ने कुछ और लोगों पर भी इपनाया होगा सब में नीलेश और विजय के पैरेंट्स को नीलेश की फोड़ो दिखाता हूँ हालां कि ऐसी हालत में उनके लिए पहचान पाना थोड़ा मुश्किल होगा फिर भी ट्राइ करता हूँ शायद नीलेश के कपड़ों से पहचान जाए अब कुण हरी जी परवनती जी क्या इसा कोई भी है जो हमें नीलेश के बारें में और जानकर दिखिया सकता है जो उसके करीब था जो उसके सबसे करीब हम ही थे परवाम बुटिक हो गया छोट साथ-स राना सब कुछ धंडला सा हो गया नीलिश को भी ऐसा ही मार डाला गया था कौन थे वो लोग आरवती जी हमें पक्का तो नहीं मालू है लेकिन जिस तरह से वेजय का कतल कर दिया गया था रेल बेड़ ट्रेक पर सुला कर एंद ठीक उसी तरह से इस आदमी का भी कतल कर दिया गया था अब हमें ये लग रहा है क कि सितंबर 2010 की ये लाश आपके बड़े-बेटे नेलिश की थे अच्छा क्या आप लोगों की कोई परानी खांदानी दुश्मनी है जिसके चलते आपके दोनों जवान बेटों को गाइब करके मार डाला गया है हम गरीबों का कैसा खांदान कैसे दुश्मनी है हम खाली पे ट सुरी मैडम थोड़ा टाइम लगया हमारे होटल की कंस्ट्रक्शन कंपनी तक पोचने में लेकिन लेबर सुपर्वाइजर से कॉंटेक्ट हो गया थांक्यू पराग जी प्लीज इसुपर्वाइजर का नंबर फोवर्ड करती जी मैडम मैं अभी फोवर्ड करता हूं नाम क अभी फोवर्ड का नाम है गिरिश किनी हलो है हलो है को अगर मैं असिस्टेंस सब इंस्पेक्टर अंजली शेटी बोल रहे हैं क्राइम प्राइज क्या बात है मैडम गिरिश 2010 में हाईवे पर गुटल मिनाख्शी का कंस्ट्रॉक्शन चल रहा था वापर तुम्हारे एक ल वैसे भी साथ साल हो गए सेकड़ो मजदूर आये गए और इसका चेहरा भी तो गिरिश ये मुडर केस है जिस तरह निलेश के चोटे भाई विजय का मुडर हुआ दो हजार पंद्र में उसी तरह 2010 में खुद निलेश के भी मुडर होने की संभावना है चोटे मजदूर गिरिश और सिर्फ इतना ही नहीं हमें डाउट है जिस तरह से इन दो भाईयों को मार दिया गया रेलवे ट्रैक पे लिटा कर उसी तरह से उन लोगों ने और भी कई लोगों को मारा हो सकता है अच्छा गिरिश एक बात बताओ ये जो मिनाक्षी होटल का कंस्रुक्शन जिसमें उसका छोटा भाई विजय भी शामिल हो नहीं मैड़ा मैसे तो कोई बात नहीं थी ये निले शेक्दम सीधा सदा गायाद मी था मैड़ा हाँ जब ये गायब हो गया तो उसके बाद वो कविता थी इसके बारे में पूछने के लिए कौने ये कविता जब वो आखरी बार पूछने आई निलेश के बारे में उसी दिन से ये कविता भी गायब हो गई ये हो क्या रहा है गिरिश कविता भी उसी दिन गायब हो गई अगर कोई बिना बता है काम पे आही नहीं रहा है तो में इतना सा भी फरक नहीं पड़ा कि तुम्हारे ही साईट से दो लोग ऐसे अचाना गायब हो गए जिसमें से तुम पुलिस कंप्लेन करवा सकते थी? मैडम, मैडम, यह लोग मजदूर लोग है मैडम और इनके लिए ना अचानक बिना बोले काम छोड़कर चले जाना यह कुछ दिन के बाद वापस काम मालने के लिए आना यह आम बहत है अच्छे यह बताओ गिरीश, यह कविता के बारे में हमें कहां से पता चल सकता है मागी अली है ना, वहां के चित्रपूरी करके बसती है वहां से आती थी यह कविता और हां, महारा स्टेन थी कोई फोटो वोटो, नंबर है तुम्हारे पास उसका अभी फोटो वोटो करा है माड़ा सर कहीं विजो निलेश की तरह कविता भी मारी तो नहीं गई यह चंदरो विखारी हमारी जोली में कैडा आल गया किसी कतल की टिप यह कतलों का पिटा रहा है एक मिसिंग कंप्लेंट दूसरे की तरफ इशारा कर रही है और एक मर्डर केस दूसरे मर्डर को दस्तक दे रहा है सर, I think हमें इस कविता को चित्रा पूरी बस्ते में ढूनना चाहिए शायद वो हमें निलेश की केस के बारे में कोई लीड दे पाए और निलेश का केस शायद विजय के हत्यारों तक हमें पहुंचा दे रतन रा, रोम का परसाद, ये कहां दौड़ने इस वक्त? सर्च जारी है सर, कब्रियों का महागड़ मंदन काम पर लगा हुआ है अपरेशन कवी दा, लेकिं ध्यान दे, इस रेले रेस में वो बैठन, वो कड़ी हमारे हाथ में आनी चाहिए जो हमें इन केसिस की तैह तक लेकर जाए, ऐसा नहों कि हर खिलाड़ी अलग अलग दाड़ रहा है, कोई ट्रैक में, कोई स्टेडियम में, बस से एक ऐसी कड़ी मल जाए, जो इन सारे केसिस को अपस में जोड़ दे, मर्डर और मिसिंग केसिस को पता ने इस रेल्वे ट्रैक पर और कितनी राशे बिछाए गई होंगे कविता को जानती हैं किसी कविता को जानती है कंस्ट्रक्शन साइट पर काम करती है कविता, महरास्ट्रीन है हाँ, कविता हाँ, हाँ, अच्छी तरह से जानती हूँ कविता को पुरा नाम क्या इस कविता का? शादी के पहले था कविता मोरे और शादी के बाद हो गया कविता महलगी अच्छे तो उसका पती भी है कहां रहता है वो? आपको मालूम नहीं अरे, 2009 में उसका पती आच्छानक गायव हो गया गायव हो गया? कहां यहीं, चित्रापुरी से? हाँ अरे, एक नंबर का बेवडा था एक दिन गया बार में दारूपी ने और अच्छानक से गायव हो गया पुरा नाम क्या था इसके पती का? दैनन, दैनन महलगी माडम, यही हमारे साथ साइट पे मजदूरी करता था अरे, कवीता पे इतना हाथ साप करता था जानवरो जैसा मारता था पर पुलिस में किसी ने इस मार्पीड की कंप्लेन तो नहीं कराई होगी अरे, पती-पत्नी के जगडे में कोई पुलिस को लाता है क्या? और यही सोचकर पतानी कितनी सारी ओरते अपनी जान गवा बैठती है खेर, गोरी जी मुझे कवीता चाहिए कह मेलेगी? नफीसा वो है यह वो भी गायब? अरे, नहीं नहीं मेडम, अभी तोक तो है मतलब यहाँ चितरपूरी में नहीं यही बाजू में मागी हल्ली है ना, वो बस्ती में रहती है अरे, पिछले हापते में गई थी ना, बजार में वहाँ दिखी थी मेरी आपके बास नंबर है उसका? नंबर नहीं आज के बाद, आप रोज मागी हल्ली जाएंगे और वहाँ जाने के बाद आप नफीसा का इंतिजार करेंगे जैसे ही आपको नफीसा दिखती है आप तुरंत उससे हमारा कॉंटाइक कराएंगे ठीक है मेडम अबे साले जीतू एक टिप क्या लेया है चंदरू बिकारी की हमें पूरे क्राइम नाज की छुटिया कैंसल गरनी पड़ी लेकिन एक भी सुरा का हमारे हाथ नहीं लगा हाथ में था सर, यह रतन राओ हमारे हाथ में था लेकिन फूर हो गया फूर हो गया? मतलब कहां से फूर हो गया? दो मैने पहले से यह आरके मार्क पुलिस थाने में बनता है यह रतन राओ परसो जमानत हुए और निकल गया यहां से चार्ज क्या लगा था इस रतन पर? फुल मडर का मतलब यह हिस्ट्री शीटर है? यह सालाज जेल में बिटा था और हम लोग इसे पागलों की तरह बाहर डूण रहे थे सर अभी डबल शॉक के लिए रेडी हो जाओ इस रतन राओ के साथ में दूसरा बंदा था ना उमकार परसाद वो भी हिस्ट्री शीटर है के? एकदम इस रतन के साथ इसी मर्डर केस में अंदर था और इस उमकार के अभी तीन हपते पहले ही जबानत हुए यह तो हदी हो गए हमें कैसे बताने चला कि हमारे जो दो प्राइम सस्पेक्ट है वो दोनों के दोनों हिस्ट्री शीटर है हमकार, प्रसाद और रतन राओ दोनों हिस्ट्री शीटर हैं और मर्डर केस में अंदर रहे हैं अब तो पक्का लग रहा है कि निलेश और विजय को इन दोनों ने ठीकाने लगा है और कविता का पती द्यानांद मालगी जो 2009 से गाइब है तो यह ऐसा थो नहीं कि उसकी अननाचरल एक्सिडेंट केस की फाइल बनी हो पर असलियत में उसका भी मर्डर हुआ इस हिमांगी को तोड़ते हैं सार यह कब से खामोश बेड़ी तमाशा देख रहे थी इसने एक बार में मूह नहीं कोला कि इसके पती विजय के दोनों खास दोस्त ओमकार प्रसाद और रतन राओं यह दोनों के दोनों हिस्ट्री शीटर है सब्सक्राइब दोनों के आपस में कोई अनबन कोई तूतू मैमे हो गई हो शायद इस विजय ने अपने बड़े भाई निलेश को मरवा दिया हो पहले और फे बाद में किसी और ने विजय को मरवा दिया हो शकुछ नहीं मैडम मैं सबसे पले बिजय लें इन दोनों की दुष्मनी के ट्रैक सबसे पहले खंगाला था तेरह अच्छी तरह से और अच्छे से होना चाही ची जीतू अच्छी ही लेकई तोनें कार्ता च। प्राणी ओं अर ने तोन्स टोने अच्छी त्टार मैं स्टूज सर्व मैडम, आपकी फ्रेंड गौरी ने बोला मुझे आपको फोन करने को तुम नफीसा बोल रही हो? जी मैडम, नफीसा शेक है मेरा नाम कविता मलगी और उर्फ कविता मोरे को ढोंड रहे हम तुम्हारी दोस्त हुआ करती थी न? कविता तो अभी भी दोस्त है मेरी रहती का हैं कविता? सोलापूर में सोलापूर में? वहीं की तो है वो जब उसका शोहर दयानन्द गायब हुआ फिर निलेश भी तो कविता लॉट गई सोलापूर कविता को बोलूँ क्या आपको फोन करने के लिए? नहीं नफीसा तुम्हे काम करो फिलहाल तुम्हें कविता का फोन नंबर दे दो पर बात क्या है? तुम्हें आ क्राइम ब्रांच में आकर मुझसे मिलो उसके बाद मैं तुम्हें बताती हूँ पर पहले तुम मुझे कविता का फोन नंबर दे दो पता भी है उसके घर का फोन करने के तो सोचना भी मत इसका भी तक हो एक टीम लो और सीधा सोला पर पहुचो इसके अड्रस पर और उठा लो इसका भी तक राइट सर में आरके मार पूलिस थना से बात करता हूं यह ओमकर और हतंच जिस मुर्डर केस में अंदर हुए थे उसकेस को स्टड़ी करता हूं हो सकते हैं दोनों के बारे में कोई लीड मिले सारे केसिस को अपनी समझ और पकड़ में रखना होगा और जो सब को जानकर भी अंजान बने बैठे थे उनकी तो बैंट बजानी है इंफर्मेशन का एक छोटा सा तिनका कई डूबे हुए केसिस को बाहर उभार लाया था हमारी तहकीकात के नईया को आगे बढ़ा पाया था पर किनारा अभी बहुत दूर था हमें एक से एक पेचीदा बवंडरों का सामना करना था सोलापूर पहुँचते पहुँचते ये सवाल पूरी टीम के जहन में डुकिया लगा रहा था क्या हम कभीता तक पहुच पाएंगे या वो भी घाइब हो जाएगी 2017 में हम पिछले कई सालों के कई केसिस को अंजाम देने जा रहे थे कल हम पेश करेंगे इस केस का दूसरा और शेश भाग जाहिए